इसलिए मुश्य की एक आदत होती बुरे समय के लिए कुछ बचा कर रखता है संबंधी, मित्र, बुरे समय में साथ छोड़ देते हैं यश, मान, बुरे समय में चला जाता है तो व्यक्ती सोचता है क्यों ना धन संचय करता धन का तो कोई मन नहीं होता जो समय आने पर बदल जाए संसार कहता है कि धन का संचयन करते रख बुरे समय में काम आएगा है मैं कहता हूं शुब कर्म करते रख आनन्दित रह स्वयम पर और ईश्वर पर विश्वास रखो बुरा समय कभी आएगा हीन कर दे प्रकृति ने मनुष्य को एक विशेश शक्ति दी अन्य जीवों से अधिक शक्ति दी स्मरण शक्ति यहीं शक्ति मनुष्य को अन्य जीवों से भिन्न बनाती इतिहास दिखने की प्रेरणा देती ज्ञान को पीडी दर पीडी आगे भी बढ़ाती और जो भूल जाते अधिकतर रूप से वो उपहास और दया के पात्र बन जाते परंटो क्या यही पूरण तह सत्य है नहीं यही स्मरण शक्ति मनुष्य के विकास में सबसे बड़ी बाधा भी वन जाती उसके चित को दुशित कर देती बुरे अनुभव किसी का दिया गया धूका किसी का किया गया कटा आक्ष मनुश्य भुला नहीं पाता और फिर लग जाता है प्रतिकार पहले समय नश्ट करता है प्रतिकार की तयारी में फिर समय नश्ट करता है प्रतिकार का अवसर ढूणने में यदि संतोष पाना, यदि जीवन में आनंद पाना तो स्मरंण शक्ति का सदुपियोग कीजिए अपनी स्मरंण शक्ति को केंदरित कीजिए केवल अच्छी बातों और अच्छी यादों कीओ मनुष अपने बरिवार के लिए क्या कुछ नहीं करता दिन रात परिश्रम करता है ताके अपने बरिवार के अवशक्ता पूर्ती के लिए धन कमासने परंतु क्या केवल धन कमाना आप परियाप्त है आप कहेंगे हाँ क्यों ने धन से सब कुछ मिलता है विद्या मिलती है घर मिलता है और शदी मिलती है क्या कुछ नहीं मिलता यह सब एक सीमा तक ठीक है किन्तु तनिक मन से सोच के देखी जब बालक रूगी होता तो वो उस तरभी औरषदी को क्यूं पी लेता है इसलिए क्विए उसके पिता ने उस औरषदी को धन से खरीदा नहीं कि क्यूंकि इसलिए क्यूंकि उससे सामने खड़ा उसका पिता werden उसके उन ये विश्वास, ये संस्का, ये सीख कभी धन से नहीं मिलती, ये मिलती है उस समय से जो माता पिता ने अपने संतान के साथ बिताया, इसलिए जीवन में धन अवश्य कमाई, तो अपने परिवार को भी समय दीजिए, प्रसन्निता मिलेगे, राजे, राजे, तुझे बताईए, इस दीवार को तोड़ने का क्या लाब है, यदि किसी संबन्ध में संदै घर कर लेता है, तो आए देन शत्रुता किस्तिती बनी रहती है, कल कोई और कारण बन सकता है, इस दीवार के पुना बनने का, तो क्या पुना इस दीवार को बनाएंगे का कर, संबन्ध की पवित्रता बैसी होनी चाहिए, जैसे एक माता और संतान के प्रेम में होती है, निश्चल, निर्दोश, कि बात केबल रूठनी मनाने तक ही सिमित्रे, और कोई भी घुसपैठिया आकर भावों को दुशित न कर पाए, ना कोई वस्तु, ना कोई परिस्थिति, ना कोई व्यक्ति, कोई उन्हें अलग न कर पाए, काका, सोचिए, यदि ये दीवार पुना बननी है, तो इसे तोड़ा ही क्यों जाए, यदि मन में एक अटूट संबंद स्थापित करने का ध्रिण निश्चय ही न हो, तो क्यों तोड़े इस दीवार को, बताईए है विश्वास, है अटूट विश्वास कि इस संबंद कभी न तूटेगा, यदि है, तो तोड़ दीजे इस दीवार को, अन्यत्र ना, पत्री का संबंद सबसे बड़ा संबंद माना जाता है, और है भी, सब्त पदी लेकर साथ जन्मों तक दोनों एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं, एक दूसरे के अर्धांग बन जाते हैं, अर्धांग, अर्थाथ अर्धांग, क्या इसका महत्व आप समझ पारें अपना समस्त जीवन किसी के साथ बाटना इंदुक्या संसार के सारे पति-पत्नी एक दूसरी के साथ अपना समस्त जीवन बाट सकते हैं क्या इसमें सभी सक्षम रह पाएं अपना जीवन किसी और के साथ बाटने के लिए सबसे महत्व पूरण बात है स्विक्रिति, स्विकार करना सामने वाले व्यक्ति को स्विकार करना उसकी अच्छाईयां भी, उसकी बुराईयां भी संपूरत रूप से व्यक्ति को स्विकार करना होगा तभी ये संबंद बढ़ेगा तभी ये संबंद और भी संदर बनेगा एक दूसरे के दोश धूनना उन्हें गिनाना ये केबल और केबल एक ही कार्य करता है इस संबंद के जीवन का नाश करता है पस बदले में होना ये चाहिए एक दूसरे के दोश समझ कर उन्हें आभास करवाए बिना उन्हें सुधार देना चाहिए उनकी कमियों को उनकी शक्ती बना देनी चाहिए यहीं तो होता है दामपत्य यहीं होता है बुराईयों का दमन और यहीं होता है गुणों का खुद्धार राधे राधे कंकर इतना छोटा सा कि उंगली पर आजाए किम्तों सोचिए यदि यही कंकर आख में लग जाए तो खितनी बड़ी समस्या बन जाता है अब सोचिए यह कंकर आपके मार में है आप पादुकाए पहन कर बड़ी सरलता से आगे निकल जा सकते है किम्तों यदि यही कंकर आपके पाओ और पादुकाओं के बीच फस जाए तो आप ठीक से चल नहीं पाएंगे बले ही वो मार कुश्पो से भरा क्यों ना अर्थार आप भार की समस्याओं से उन्चिनोतियों से लड़ सकते हैं भीतर की ने भीतर की समस्याओं से लड़ना अत्तिन तकठिन होता है इसलिए सर्व प्रथम आप भीतर से शक्ति शाली हो जाएंगे भीतर से पूर्ण हो जाएंगे पर आप इस संसार के समस्त समस्याओं और चुनोतियों से लड़ सकते हैं आप विजय हो सकते हैं राधे राधे प्रेम ये प्रेम इस संसार में किसे नहीं भाता हर किसी ने प्रेम का अनुभव किया ही हर कोई जानता है ये प्रेम कितना सुन्द है क्यों ये प्रेम भाग इस संसार में सबसे शक्ति शाली भाग अब हर शक्ति के साथ आते हैं कुछ उठतरदाइथ अब जैसे ही उठतरदाइथ वह हमारे जीवन में आते हैं हम सर्व प्रथम प्रेम को भूल जाते हैं पिर हमें ये प्रेम कि बोछ लगने लखता है कि इंतों संसार का सथ्क्य तो यहीं हर प्रसनिता के साथ उत्तरदायत वह आएंगे जिसका पालन हमें करना ही होगा अब यदि मैं आपको उधारण दूँ आपके बगीचे में आप चाहते हैं कि एक सुन्दर सा पुश्पो से भरा हुआ व्रिक्षा तो सरो प्रतम उसके लिए आपको जल और धूब का आयोजन करना होगा हम सभी प्रती दिन अपना कार रे करते हैं तो कभी कुछ अधूरा रह जाता है तो कुछ भूल हो जाती है कभी कुछ हानी हो जाती है और फिर उस भूल उस हानी के अनुभव की पीड़ा तले हम दप जाते हैं अब आप लोग कहेंगे कि ऐसा होना तो स्वभाविक है यदि ऐसा है तो तनिक सूर की ओर देखिए वो प्रती दिन अंधकार से लड़ता है और हर रात्री के पस्चार एक नई उर्जा एक नए तेज के साथ उधित होता है तो क्यों न आप भी अपने जीवन के बीती पुरानी बुरी बातों को भुला कर अपना प्रत्येक दिन नई उर्जा नए जीवन की तरह प्रारंभ करें विश्वास कीजिए आपका जीवन सरल हो जाएगा और आनंद दाई भी व्रिक्ष जब फलता है तो कितना सुन्दर लगता है उसकी डालियां जुक जाती है जितने अधिक फल उतनी जुकी डालियां कारण व्रिक्ष कहता है कि मेरे इन फलो को तोड़ो उसका आनंद लो इससे एक और हमें व्रिक्ष के मीठे फल खाने को मिलते हैं तो दूसरी और व्रिक्ष के स्वयम का बोच कम हो जाता है इसी भाति यदि आप सफल हैं तो अहंकारी मत बनी विनम्र रही ये विनम्रता ही आपके बोच को कम करेगा और यदि आप विनम्र ना रहे जुके नहीं तो आप अपनी ही सफलता के फलो के बोच से तूट कर गिर जाएं समय बदलता है रित्वे बदलती है जब गर्मिया होती है तो हम उलाना करते हैं कि बड़ी गर्मी बारिशे कब आएं और जब बारिश आती है तब हम कहते हैं कि बड़ा चिपचिप सर्दिया कब आएं और जब सर्दिया आती है तब हम गर्मी की प्रतीक्षा करने लगते हैं और इसी कारण हम किसी भी रित्व का आनंद नहीं उठा पाते कल क्या होगा इसके विशय में सोच कर अपना समय व्यर्थ करना बंद कीजिए रित्वों पर आपका कोई वश नहीं परन्तु आज के अभी के इस पल पर इस शन पर आपका वश तो है उसे जीना सीखिए उसका आनंद उठाना सीखिए सबके मन का सबसे बड़ा भै क्या है? सबसे बड़ा लालच क्या है? सबसे बड़ी चिन्ता क्या है? तनिक विचारिये सबके मन का सबसे बड़ा भै, सबसे बड़ी चिन्ता है मृत्यू सभी सोचते हैं, सभी भै खाते हैं कि कहीं मृत्यू ना आजाए सभी लालच करते हैं कि कुछ दिन और जीने को मिल जाए सभी आशा करते हैं कि वे कभी ना मरें और इसी मृत्यू के भै के कारण ही आप उस जीवन की उपेक्षा कर देते हैं जिसे आप जी रहे हैं क्या कभी आपने सोचा कि आप मृत्यू से भैभीत क्यों होते हैं? क्यूंकि आप जीवन में वो कर नहीं पाए जो आप करना चाहते हैं और जो आप करना चाहते हैं वो कर पाना तभी संभव होगा जब आप मृत्यू के भैसे निकल कर अपने जीवन के हर पल का उप्योग करना सीख जाएंगे तो मृत्यू के भैसे बचने का केवल एक ही मार्ग है, एक ही मंत्र है, अपने जीवन के हर बल को जीओ व्रिक्ष मुझे बहुत प्रिये हैं, बहुत अच्छे लगते हैं, आपको भी अच्छे लगते होंगे, कारण ये है कि वो हमें छाया देते हैं, अपनी शीतलता देते हैं, शान्ती देते हैं, परन्तु मुझे व्रिक्ष एक और कारण से अच्छे लगते हैं, और वो कारण ह वो सीख जो एक व्रिक्ष हम सभी को देता है और वो सीख है अमर्ता एक व्रिक्ष कभी नहीं मरता मरने से पूर वो अपने जैसे कई व्रिक्ष अपने बीजों के द्वारा संसार को दे जाता है तो अमर होने का केवल एक ही मार्त है और वो है जो आपके पास है वो संसार को दो अपना ग्यान अपना अनुभव अपना आनंद बाटने में कंजूसी ना करें कभी कृपट ना हो तो आप संसार में सदा जिवे सदा अमर रहेंगे हम सभी घरों में रहते हैं और अधिकतर लोगों के जीवन का ये एक स्वपन तो होता ही है कि हमारा अपना घर हो है ना और बड़ी अद्बुद बात तो ये है कि कुछ समय के पश्चाथ हम उस घर को विस्तृत करना चाहते हैं उसका आकार बदलना चाहते हैं उसकी रूप रेखा बदलना चाहते हैं चुकि इसमें आनंद भी है तनिक सोचिए जब आपको घर का वास्तु बदलना हो उसे और सुन्दर बनाना तो पुराने निर्मान को तोड़ना पड़ता है उसे गिराना होता है घर में तोड़ फोड़ करनी पड़ती है चुकि निर्मान के विज्ञान में तूटने का ग्यान बहुत ही अवश्यक है ठीक उसी प्रकार यदि आपके जीवन में समस्याएं विबदाएं या बाधाएं आपको थोड़ा तोड़ें तो इसे संकेत समझें कि आपके भीतर कुछ नया बनने वाला है कुछ नय का निर्मान होने वाला है और स्वागत करें इस नय निर्मान का अपने जीवन के इस नय युग का कभी वन में सी को अखेट करते देखा है हमें लगता है कि सी ही तिजस्वी है बलशाली है तीव रहे इसलिए वो अखेट कर पाता है परंतु इस अखेट के दूसरे पक्ष को भी देखने का प्रयास कीजिए सिही अखेट तभी कर पाता है जब हिरन आस छोड़ देता है जब वो भागना बंद कर देता है जब वो संघर्ष करना छोड़ देता है सिही हिरन की मृत्यू नहीं चुनता फिरंड स्वयम अपनी मृत्यों चुनता है ठीक उसी प्रकार आसफलता हमें नहीं चुनती हम आसफलता को चुनते हैं ये हम ही हैं जो आशा को छोड़ कर संघर्ष करना छोड़ देते हैं और भाग ये का अखेट बन जाते हैं इसलिए संघर्ष करना मत बंद कीजिए प्रियास करते रहीं और सफलता आपकी मुठ़ी में होगी जब घर में अंधकार जा जाता है तो प्रकाश लाने के लिए आप क्या करते हैं दीपक धूनते हैं और उसकी लोग को प्रजुलित करते हैं और फिर अंधकार अपने आप दूर हो जाता है अब आप कहेंगे कि इसमें कौन सी नई बात है यदि अंधकार को दूर करना है तो दीपक की लोग को प्रजुलित तो करना ही पड़ता है यही बात तो समझने की है यदि अंधकार से लड़ना है तो अंधकार का सहारा नहीं लिया जा सकता उसके लिए प्रताश की अवशक्ता होती है ग्रिणा का अंत करना है तो उसे ग्रिणा से अंत नहीं किया जा सकता उसे प्रेम की अवशक्ता होती है शत्रता का अंत शत्रता से नहीं किया जा सकता उसे शमा की अवशक्ता होती है यदि आपको नकारात्मक पूर्जाओं से लड़ना है तो स्वैम को सकारात्मक बनाना होगा और तभी आपके जीवन में वास्तविक आनन्द आ सकेगा एक ना एक बार हर युवा के जीवन में एक ऐसा समय आता है जब उसे लगता है कि उसके माता पिता उसके साथ बहुत कठोर हो रहे हैं मैं आपसे पूछता हूँ क्या आपने कभी कुमार को मट्की बनाते होगे देखा है वो गीली माटी से मट्के को चाक पर आकार देता है और वास्तविक आकार वो मट्की को तब देता है जब वो लकडी के संभल से मट्के को बाहर से पीटता है हम सभी उस कुमार को मट्के को पीटते होए देखते हैं परन्तु उस कुमार के उस हाथ को नहीं देखते हैं जो मट्के को भीतर से बाहर की मार से सहारा दे रहा हैं हमारे माता पिता भी ऐसे ही होते हैं अपनी संतान के भले के लिए उसके भविष्च को आतार देने के लिए कभी कभी वो कटोरता को भी अपनाते हैं आप केवल उनकी कटोरता को मत देखे उस संभल को भी देखे जिसने आप को भीतर तक से समाल कर रखा है आप जानते हैं कि मैं क्या कर रहा हूँ मैं प्रतीक्षा कर रहा हूँ कि कब इस व्रिक्ष पर फल लगेंगे और मैं उन मीठे फलों के रस को चखपाऊंगा हसी आ गई ना आपको आप भी सोच रहे होंगे कि भला कौन सा मूर बबूल के पेड़ को बोकर आम खाने की इच्छा रखता है यदि काटे बोए हैं तो फल नहीं काटे ही मिलेंगे देखा रक्त बह गया ठीक ऐसा ही हमारे कर्मों के साथ होता है हमारे बुरे कर्मों का फल कभी शुब नहीं हो सकता जो हाथ असमिता लूटने को आगे बढ़ेंगे उन हाथों को कटना होगा जो द्रिष्टी बुरी बनकर स्त्री पर पड़ेंगे उन्हें अंजान नहीं रक्त के अश्र भोगने होंगे जिसने अपने जीवन में च्छल किये उसे अपने ही च्छल के भार तले तब गर मिट जाना होगा समय रहते जिसकी आँखे नहीं खुले समय उसकी आँखे बंद करते दायर इन भिन भिन प्रकार के पात्रों को देख रहे हैं आप क्या आप बता सकते हैं कि इन पात्रों में क्या रखा है आपको लग रहा होगा कि इसमें भिन भिन प्रकार के द्रव है है ना परन्तु ऐसा नहीं है इन सभी में एक ही जल है देखिए परन्तु ये भिन भिन लगते हैं चूकि जिसमें ये जल रखा है उसके रंग को परिभाशित करता है अब यू समझेए कि इस पात में रखा जल हम हैं और ये बात वो संगती है जिसमें हम रहते हैं हमारी संगती के गुण धर्म हमें हमारे विक्तित्व को हमारे संप्रेशन को बहुत प्रभावित करते हैं इसलिए अपनी संगती पर जिनके साथ रह रहे हैं उन्हें चुन्ने में साउधानी बरते हैं चुकि जल को अपना पात्र चुनने का अधिकार नहीं है। किन्तु हमें अपनी संगती चुनने का अधिकार अवश्य है। हम सभी के जीवन के लिए मित्रता बड़ी महत्वपून है। हम सभी अपने जीवन में अपने अपने मित्र चुनते हैं। मित्र वो होता है जिसके साथ रहने में, जिसके साथ समय बिताने में आनन्द मिले। किन्तु क्या मित्रता का अर्थ केवल इतना ही है। मित्रता होनी चाहिए जल और दूद की भादे। जो एक साथ सदा मिल जाते हैं, एक आकार हो जाते हैं, जब दूद उबलता है, तो जल भाद बनकर उड़ता है। ताकि दूद का अस्तित्व बना रहे। जब ये मिश्रण उफनता है, तब दूद पात्र से पहले गिरता है, ताकि वो जल को बचा सके। मित्रता भी इसी प्रकार होती है, किन्तु यदि दूद में तनिक भी खटा साजाए, तो वो दूद को फार देती है। ठीक इसी प्रकार, यदि मित्रता में संदेह आजाए, तो वो मित्रता को समाप कर देता है। इसलिए मित्र बनाएं किन्तु जूटे संदेह से साउधान रहे जब सागर का जल वाश्प बनकर उड़ता है तब वो हमें दिखाई नहीं देता मेग उस जल को अपने भीतर छिपा लेते हैं लंबी यात्रा करते हैं प्रयास करते हैं कि वो जल सदा उनके वीतर छिपा रहे परन्तु जब वायू का वेग उन्हें उड़ा कर किसी परवत से ले जाकर के टकरा देता है तब उन मेगो को बरसना ही पड़ता है चुकि यही नियती है यही प्रकरती है चुकि जल को सागर में जाकर मिलना ही है ठीक ऐसा ही हमारे साथ भी होता है हम सत्य अपने मन के मेगो में चाहे जितना चिपाने का प्रयास कर ले परन्तु समय की आंधी उसे वास्तविक्ता के परवत से ले जाकर के टकरा कर हमारे समक्ष ले ही आती है जिस भाय के कारण आप सत्य को सामने नहीं लेकर आना चाहे एक दिन वही भाय हमारे समक्ष आकर खड़ा हो जाता है और फिर हम लाचार हो जाते हैं चुकि हमने उस भाय का सामना करने की तयारी नहीं की होते इसलिए सत्य से भागे नहीं उसे छिपाए भी नहीं, उसे स्विकार करें भविश्च की बड़ी विपत्ती से बच जाएंगे व्रिक्ष से तूट कर गिरे पत्ते को तो आप सभी ने देखा होगा वो कुछ ही देर में मुर्जा जाता है, पीला पड़ जाता है, सूख जाता है वाईू का वेग उसे उड़ा कर कहीं और ले जाता है, पैरो तले पिस्ता है, वर्षा के जल में गलता है तो क्या यही अंत है? नहीं, इसके पश्चाद क्या होता है वो विचारनी है एक पत्ता गल कर, सूख कर, पिस्कर उसके अवशेश धर्ती में रिस्ते हैं, और खाद बनते हैं और उसके पश्चाद, वो खाद पेड की जड़ों में जाकर मिल जाता है और नव जीवन देता है एक और नए पत्ते को अर्थाद, कहीं भी, कभी भी, कुछ भी ना अयोग्य होता है, ना बिकार होता है इसलिए कुछ नश्ट हो जाने की चिंता करे बिना उसे आप समाज के हित में लगा दीजी विश्वास कीजी, वो बस्तू, वो प्रियास कभी नश्ट नहीं होगा कंकडों से बचने के लिए हम पदवेश पहनते हैं फिन प्रकार के जूते पहनते हैं और अच्छे जूते पहनकर काटों के मार्क पर चलना सरल हो जाता है परन्तु जब ये कंकड, जब ये काटे हमारे जूतों में होते हैं तो तो सरल मार्क पर चलना भी कठिन हो जाता है ठीक इसी प्रकार ये कंकड़ ये काटे हमारे मन में होते हैं, ये कंकड़ ये काटे होते हैं हमारा अतीत, जिसके भय के कारण हम उसे वर्तमान में स्विकारना नहीं चाहते हैं, कदाचित इसलिए हमारे अतीत को भूत कहा गया है, चुकि ये भूत की भाती हमारा अतीत हमारा पीछा नहीं छोड़ता इसलिए अपने अतीत के भयाबह घटनाओं से भागे नहीं उसे स्विकारें विश्वास कीजिए आपका जीवन सरल हो जाएगा कभी किसी पक्षी को घोसले की नीव बनाते देखा है अथक परिश्रम करके तिनका तिनका बिटोर कर वो पक्षी अपना घोसला बनाता है अपनी संतान के लिए एक सुरक्षित घर बनाता है और फिर कहीं से तीद्र आंधी आती भारी वर्षा होती और उसका घोसला तिनका तिनका करके बिखर जाता है फिर वो पक्षी क्या करता है वो रोता नहीं ना ही विलाप करता है वो विना विलम्भ करे फिर से अपना घोसला बनाना प्रारंब कर देता और सपलता पाता है फिर हम क्यों छोटी छोटी असफलता से भैभीद होकर परिश्टम करना छोड़ देते हैं। एक बात सदास्मरन रखिएगा। हर व्रिक्ष पुलाडी की एक मार से नीचे नहीं गिरता। हर चटान घन के एक प्रहार से नहीं तूडती। सफलता पाने के लिए अनावरत परिश्टम करना ही मात्र एक मार है। स्विकारण, सत्य का स्विकारण मनुष्य के लिए बहुत ही महत्वपूर है। जब तक मनुष्य सत्य को स्विकार नहीं करता, उसे असत्य से लड़ने की शक्ती प्राप्त नहीं होती। जब आप भोजन करते हैं तो क्या होता है आपका पेट स्विकारता है कि वो भर चुका है और आप भोजन करना बंद कर देते हैं जब आपको निद्रा आती है तो क्या होता है आपका मन स्विकारता है कि आपका शरीर ठक चुका है और उसे विश्राम की अवशकता है उसी प्र कि बहुत हो चुका चाहे वो लालच हो या मदिराफान उस व्यसन का त्यागना तभी प्रारंब होता है जब आप ये स्विकार कर लेते हैं कि आप उस व्यसन के बंधक हैं आप इन दो पात्रों को देख रहे हैं मेरे इस पात्र में जल है और ये पात्र मिष्ठान से भरा हुआ है दोनों ही पात्र भरे हैं परन्तु देखिए मिष्ठी को जल में मिला दिया जल ने मिष्ठी को अपना लिया मिष्ठी ने अपना अस्तित्व खो दिया परन्तु जल को अभिमान है कि उसका अस्तित्व अभी भी बना हुआ है परन्तु जो इस जल को चखेगा उसे अवश्य पता चल जाएगा कि ये जल अब वो जल नहीं रहा ये अब शर्बत बन गया हमारा थ्यार हमारे बलिदान भी ऐसे ही होते हैं जो इस बात को अनुभफ करते हैं वो समझ सकते कि कैसे हमने समय की धारा को बदल दिया जो बलिदान देते हैं उनका अस्तित्व कभी नश्ट नहीं होते। अब ही तो उनका बलिदान संसार में कुछ ना कुछ परिवर्तन अवश्य लाता है हम सभी कभी न कभी कही न कहीं अपने जीवन में यात्रा अवश्य करते हैं हमारी यात्रा में कभी पक्के रास्ते आते हैं तो कभी कच्चे रास्ते हैं पक्के रास्ते मनुष्य बनाता हैं और कच्चे रास्ते जानते हैं कैसे बनते हैं चलते चलते बन जाते हैं जब लोग एक स्थान से जाते हैं तो पैरों के दवाओं से नीचे की घास कुचल जाती है बार बार उस मार्ग से जाने से धीरे धीरे मार्ग स्वते ही बन जाता है और यही जीवन है यही नियती है जब आपके जीवन में आपको मार्ग ना मिले तो रुकिये नहीं आगे बढ़ते रहिए और आपके पैरों के दबाओं से मार सतय ही बन जाएगा हम सभी अपने जीवन में सफलता चाते हैं है ना उसके लिए हम रात दिन परिश्रम करते हैं कड़ी मेहनत करते हैं परन्तु फिर भी असफल हो जाते हैं परन्तु ऐसा क्यों होता है कभी सोचा आप सब ने क्योंकि सफलता पाने का मंत्र बड़ा कठिन नहीं बड़ा सरल है उचित विचार उचित समय उचित थान पर उचित प्रहार जब आपके विचार समय स्थान और प्रहार यानि परिश्रम उचित हैं तो सफलता आपी को मिलेगी जिस प्रकार एक लोहकार लोहे से कुछ बनाते समय उस लोहे के सही ताप तक के आने की प्रतीक्षा करता है और समय आने पर उचित स्थान पर प्रियाप्त बल से प्रहार करता है और लोहा आकार ले लेता है ठीक उसी प्रकार आपकी सफलता भी आकार लेती है हम सभी को अपने जीवन में कभी ना कभी निराशा मिलती है आज सफलता मिलती है और अधिकतर लोग इसके पस्चाद भाग गी कारोना लेकर वैट जाते हैं कुछ कहते हैं कि जिस थान पर मैं हूँ उससे कई उचे स्थान पर होने के योग यह था परन तु नहीं जा पाया किसी को पीड़ा है कि उसे जो मिलना चाहिए था वो उसे नहीं मिला भाग गी ही बुरा था भाग गी क्या होता है भाग बन में खिला पुष्प देवताओं को चड़ाया जाएगा या किसी सुंदरी के वेणी में वो सजेगा या फिर उसे कुचल कर रुथपाद बना दिया जाएगा ये सब एक पुष्प के नियंतर्ण में नहीं होता परन्तु जब तक उस पुष्प का अस्तित्व है सुगंद बिखेरना उसके वश में अवश्य है परन्तु भाग भाग ये हमारे वश में नहीं और जो हमारे वश में नहीं उसके लिए दुखी होने से क्या होगा कर्म पर वश है वो कीजी और धीरे धीरे भाग ये आपके वश में आ जाएगा चुकि कर्म ही प्रधान है हम में से ऐसा कोई नहीं जिनकी परच्छाई उनसे दूर रहती है हमारी परच्छाई सदयव हमारे साथ रहती है कदाचित हमारी परच्छाई हमारे कर्मों के भलों का संकेत है कदाचित इसी कारण कई बार हमें अपनी परच्छाई से भय भी लगता है परंतु इस भय से निवारन पाने का एक साधन अवश्य है वो है सूर की ओर मुख करन या किसी प्रकाश के स्रोत की ओर मुख करन चुकि तब हमें हमारी परचाई दिखाई नहीं देती यदि इसे जीवन के संदर्व में देखे तो ये प्रकाश का स्रोत शुब कर्मों की चेतना है यदि आपके मन में शुब कर्म करने की इच्छा है तो आपको कभी भी अपने कर्मों के फल का भै नहीं होगा चुकि यदि आपका मन शुद्ध होगा तो आप एक कर्म शुद्ध होंगे और शुद्ध कर्मों का फल कभी अशुद्ध नहीं हो सकता आज मैं आज सबको एक कथा सुनाता हूँ एक दिन प्राता है एक व्यापारी अपने घर से निकला घर से निकलते ही एक बिल्ली ने उस व्यापारी का मार्ग कारती व्यापारी खबरा गया वो फिर से घर लोड़ गया और शुब घड़ी की प्रतीक्षा करने लगा और जब वो पुना अपने घर से निकला तब वो वाहन जा चुका था जिससे राजा तक पहुँच कर उसे भेड़ते नी थे राजा को भेट नहीं मिली राजा क्रोधित हो गए राजा ने उस व्यपारी का व्यपार बंद करवा दिया इस कारण व्यपारी क्रोधित होकर घर पर अपनी पत्नी से लड़ बैठा पत्नी अपने बच्चों समेत मैके वापस चली गए और उस व्यपारी की जीवन में यदि कुछ रह गया था तो केवल अंधकार और इन सब का कारण वो उस बिल्ली को मानता रहा जिसने उसका मार्ग काटा था ऐसा ही एक दूसरा व्यपारी राजा को भेट देने निकला और उस व्यपारी का मार्ग भी एक गिल्ली ने काट दिया वो व्यपारी तनिक घबराया परंतु उसने आगे बढ़ना अधिक उचित समझा राजा तक वो समय पर पहुँचा है उसने राजा को भेट दी राजा प्रसन्न होए और राजा ने व्यपारी को अपना व्यपार बढ़ाने की अनुमती दी स्वण आभूशन दी जब व्यपारी घर पर पहुँचा तो पत्नी को आभूशन और अपने बच्चों को देने के लिए वस्त्र थे उसके पास हर और प्रसन्नता थी समझ रहे हैं ना दोनों के साथ एक ही प्रकार की खटना हुई परंतु दोनों की प्रतिक्रिया भिन थे ऐसा ही हमारा जीवन भी है हमारे जीवन में प्रारद का अपना स्थान है परंत उससे कई अधिक महत्वपून हमारी प्रतिक्रिया, हमारे सोच का प्रभाव है चुकि यही हमारे जीवन को आकार देते इसलिए अपनी सोच को सकारात्मक रखिए आपका जीवन सदैव आनंदमे रहेगा कभी किसी सुरंग से बाहर निकले हैं आप कैसा ना भूल पाने वाला अनुभव होता है न कितना भयावा अनुभव होता है मानो हर पल ऐसा लग रहा होता है कि यदि इस सुरंग में बंद हो गए तो क्या होगा कैसे निकलेंगे सुरंग से सर्वत्र अंधकार होता है परंदु यदि आप ध्यान से उस सुरंग के मुखाने पर देखें तो वहां सदा प्रकाश होता है और उस प्रकाश तक वही पहुँच पाता है जो सुरंग की छोर तक महँच पाए और ऐसा ही हमारा जीवन भी है इसी प्रकाश कई बार हम स्वयम को निराशा की सुरंग में पाते हैं जहां बाहर जाने का मार्ग नहीं सूचता मानो जैसे जीवन आनन सब समाप्त हो जाएगा परंदु ऐसी परस्थिती में भीक उस सुरंग की भाती इस निराशा को समाप्त करने वाला आशा का प्रकाश उसे ही मिलता है जो निरंतर आगे बढ़ता रहे यदि आपके जीवन में कभी भी निराशा आए कोई भी समस्या आए तो उसका समाधान है निरंतर प्रित्न करते रहना प्रयत्न करते रहिए आपको सफलता अवश्य मिलेगी कभी आप ब्रह्म मुहूरत में जगे हैं जग कर देखिए संद्या होने के पश्चार जब रात्री का अंधकार सारे संसार को धीरे धीरे अपने अंधकार में निगलने लगता है तो यही अंदकार ब्रह्म मुहूरत में भोर होने से ठीक पूर तनिक अधिक काला हो जाता है कुछ समझे हमारा जीवन भी कुछ ऐसा ही होता है जब हमारे जीवन की समस्याए अपने अंध पर होती है तो यही समस्याए एक धीशन रूप लेकर हमारे समक्ष प्रस्तुत हो जाती है और ऐसे परिस्थिती में अधिक्तर लोग हार मान जाते हैं, भैखा जाते हैं परंतु यदि आप हार न माने भै ना खागे बढ़ते रहें, तो प्रकाश के रूप में हमारा स्वागत करने के लिए सूर्य उदय सदा हमारे समक्ष प्रस्तुत रहेगा आपने बर्गत के व्रिक्ष को देखा है, जितना विशाद, उतना द्र, पतजड में वो सूख जाते हैं, परंतु दुर्बन नहीं होते, तूट कर गिरते नहीं और उसके विपरी, दलदल में उब्जेव रिक्षो को देखी, वो दिखने में तो बड़े होते, पतजड आय या शीत, सदा हरे भरे होते हैं, परंतु इतने दुर्बल होते हैं कि जल धारा के हलके से वेग से वो गिर जाते हैं, परंतु ऐसा क्यों होता है? तारण है जड़े, जिसकी जड़े दड़ भूमी में है, वो हर चक्रवाद, हर रित्वों को सह लेता है, और जिसकी जड़े दलदल में है, वो स्वयम की जड़ों को दुर्बल बना लेता है, पुछ ऐसा ही मनुश्य भी होता है, जो अधर्ब, पुकर्ब और असत्य की धर पर उप्चा है वो समय की एक मार भी नहीं सहबाता है और जो मनुष्य सत्थ धर्म की धरा पर उप्चा है वो हर समस्या से अविचलित्थ हो जाता है अब आप पर निर्भर करता है कि आप क्या बनना चाहते हैं हमारे जीवन में मित्र और शत्रू बड़ा महत पर रखते हैं यदि गंभीरता से सोचा जाए तो ऐसा कोई शड़ नहीं जब हम अपने मित्रों के बारे में ना सोचते हों या फिर अपने शत्रों के बारे में हमारा हर कार या तो हमारे मित्रों के हिद के लिए होता है या फिर हमारे शत्रों के अहिद के लिए हम हर स्थान या तो अपने मित्रों के साथ होते है या फिर अपने शत्रों के साथ कोई नहीं चाहता कि उनका शत्रों प्रसंद रहे हर कोई अपने शत्रू को नश्ट कर देना चाहता है और ऐसा करने के लिए वो हर संभव प्रयास करता है उसे आर्थिक, मानसिक और शारिरिक हानी पहुचाने का प्रयास करता है परन्तु यदी मैं आज आपको ऐसा मंत्र सिखाऊं जिससे आप अपने शत्रू को सदा के लिए नष्ट कर देंगे और वो मंत्र है मित्र बनाना अपने सभी शत्रू को अपना मित्र बना लीजिए और आपके सारे शत्रू सवता ही समाप्त हो जाएए मैं क्या कर रहा हूँ मैं देप्रजुलित कर रहा हूँ ताकि अंधकार को मिटा सकूँ अब आप कहेंगे कि इसमें कौन सी बड़ी बात है है ना परन्तु इसमें महत्वपूर्ण बात समझने के लिए ये है कि मैं क्या नहीं कर रहा हूँ और मैं अंधकार नहीं कर रहा हूँ चुकि अंधकार को मिटाने के लिए प्रकाश का अस्त्र तो उठाना ही पड़ता है बुराई को बुराई से नहीं अच्छाई से जीता जाता है अन्याय को अन्याय से नहीं न्याय से लड़ा जाता है क्रोध को क्रोध से ने शमा का साथ लेना होता है ठीक उसी प्रकार एक लोहा लोहे को काटता है परन्तु एक धंडा लोहा ही गरम लोहे को काट सकता है इसलिए यदि आपको अपने जीवन में विज़ाई होना है तो अपने शक्त्रों को, अपने अस्त्रों को सोच समझ कर उठाईए चुकि एक अनुचित सोच परिणाम पर भारी प्रफाव डाल सकती है आप सब सोच रहे होंगे कि ये क्या मैं करने लगा मैं इस पौधे को जड़ से उखाड रहा हूँ आश्चर्य हो रहा है ना कि एक पौधे को उखाड़ना या काटना ना केवल एक अपराध है अपितुप पाप भी है तो फिर मुझे ऐसा करने की क्या वशक्ता पड़ गए क्योंकि कई बार विनाश ही सिर्जन तक पहुचाता है यदि नया भवन बनाना हो तो पुराने भवन को गिराना पड़ता है विवस्था को परिवर्तित करने के लिए क्रांती लानी पड़ती है और उसी प्रकार यदि किसी व्रिक्ष या किसी पौधे की जड़ों में घुन लग जाए या उसका मूल सर जाए तो उसे जड़ से उखार देना ही श्रियस्थक होता है ताकि उस थल पर नए पौधे उपज सके युद्ध करना प्रयाय नहीं परंतु कभी कभी शान्ती के लिए युद्ध करना अवश्यक हो जाता है किसार में सबसे श्रेष्ट क्या है फूल या काटे प्रेम या घ्रणा संपन्नता या दरद्रता मित्र या शत्रू बताईए अब आप दे कहेंगे कि भला ये कोई पूछने की बात होई अवश्यक हो फूल प्रेम संपन्नता और मित्र ही श्रेष्ट है परन्तु क्या आपने अपने जीवन में कभी सोचा है कि हर एक भाव, हर एक वस्तु, हर एक घटना का एक गुड़ धर्म होता है क्वचा पर जलन करने वाले फूलों से अधिक श्रेष्ट वो काटे हैं जिनसे आप अपने घर की बाढ़ बनाते हैं ताकि वन्ने पशु आपके भीतर ना सके वो प्रेम श्रेष्ट नहीं जो आपको अंधा लोभी पक्षपाती बनाते हैं वो घ्रणा श्रेष्ट है जो आपको नया मार्ग दिखाते हैं वो संपन्नता श्रेष्ट नहीं जो आपको कृपन बनाते हैं मत्तांद बनाते हैं वो दरिद्रता श्रेष्ट है जो आपको ज दिखाने वाले मित्रों से अधिक श्रेष्ट वो शत्रू होते हैं जो हमें जीवन का लक्ष दे दे इसलिए अपने जीवन में हर वस्तु, हर भाव, हर घटना के गुण धर्म को पहचानिये और उसके पश्चात अपना चायन कीजिए स्वर्ण, हम सभी को अपने जीवन में स्वर्ण से कभी न कभी कुछ न कुछ थोड़ा या अधिक मो होता ही है, है ना, परंतु क्या आपने कभी सोचा, कि स्वर्ण को प्राप्त कैसे किया जाता है, जब भूमी गत खदानों से स्वर्ण को निकाला जाता है, तब वो एक पा पाशान जिससे आप किसी को भी मार सकते हैं, परंतु उसे आभूशन के रूप में स्वयम के शरीर पर धारण नहीं कर सकते हैं, यदि उसे आभूशन बनाना है तो उसे लंबी यात्राय करनी होती है, उस पाशान को पिखलना होता है, सुनार के हथोड़ी की अने को चोटे पिखानी पड़ती है, फिर काट, छाट और उसके पस्चाद जाकर वो ऐसा आभूशन बनता है, जो हमें वर्षोता है, सद्योता है, लुभाता रहता है, इसलिए यदि आपको समय पर विजय पानी है, तो स्वयम के निर्मान पर समय देना होगा, हम सभी सुनते आएं, कि जो वीर होता है, साहसी होता है, शौर्यवान होता है, उसके समक्ष सारा संसार जुकता है, वीर भोग्य वसुन्धर, परंतु वीर्ता है क्या, शौर्य क्या है, साहस क्या है, साहस युद्ध नहीं, वीर्ता विजय नहीं, शौर्या कभी ना गिरना नहीं, साहस किसी चुनौती के समक्ष खड़े होने का भाव तो वीरता उस चुनौती को उत्तर देने के लिए पून परिश्रम लगा देना है और शौर शौर्रे का अर्थ है गिर कर फिर से उठने का साहस रखना बार बार प्रहार करके वीरता दिखाना निरंतर प्रयास करते रहना निरंतर परिश्रम करते रहना इसलिए विजय होने से अधिक महत्वपूर्ण है शौरिवान होना क्योंकि जो शौरिवान है उसे विजय मिलना निश्चित है हम सभी बचपन से ये सुनते आए हैं कि अच्छे मित हमारे जीवन को पूर्ण तह परिवर्थित कर सकते हैं है ना अच्छे मित परंतु कौन जिनसे आप प्रश्ण पूछे और वो मित्र बिना किसी पक्षपात के भैरहित होकर बिना किसी लालच के आपको उचित उत्तर दे परंतु सबके समक्ष ये समस्या आजाती है कि आज के समय में ऐसे मित्र मिलना दुरलब हैं वो तो होते ही नहीं परंतु मैं आपको एक बात बताता हूं हम सब के पास एक ऐसा मित्र होता है बस हम उसे पहचान ही नहीं बाते वो है दर्पन दर्पन के समक्ष खड़े होकर आप स्वयम से पूछी कि यदि आज आपका अंतिन दिन होता तो क्या आप वही करते जो आप कर रहे थे आपको उत्तर मिले या ना मिले परन्तु आपके दिशा अवश्य बतले हम सभी अपने जीवन में कोई ना कोई कार करते हैं कार करते हैं तो थकान की अनुगूती होती है और यदि थकान ना उत्रे तो कार करने का मन नहीं करता हम आशा करते हैं कि कदाचित एक दिन में 24 के स्थान पर 26 घंटे होते तो अराम करने के लिए हमें और अधिक समय मिल जाता हमें ऐसा अनुभव होता है कि हम बहुत अधिक कार्य कर रहे हैं है ना परन्तु क्या आपने गभी सोचा कि जो लोग संसार में सफल हैं उनके पास भी सफल होने के लिए दिन में केवल 24 घंटे थे तो फिर वो सफल क्यों है इसका एक छोटा सा रहस्य है वो वो कार्य चुनते हैं जो उन्हें प्रिये जिसे करने में उन्हें आनंद आता है उन्हें लगता ही नहीं कि वो कार्य कर रहे हैं उन्हें लगता है कि वो प्रतीपल आनंद मना रहे हैं और जब आप आनंद मनाते हैं कि इसलिए यदि आप जीवन में कोई भी कारे करें तो वो आपके मन को भाना चाहिए या जो कारे आप कर रहे हैं उसे अपने मन को भा देने दू सफलता आपको मिलेगी हमारा शरीर प्रकृति का एक महान अविश्कार है इससे जटिल संग्रचना संसार में और कोई नहीं हमारा शरीर जितना जटिल है यदि इसे ठीक से जाना जाए तो इससे अधिक सरल ग्यान देने वाला और कोई नहीं हमारे शरीर में पंच इंद्रिया हो